नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अवनीत, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपनी फेसबुक आईडी का नाम चेंज कर सकते हैं, वो भी बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने अपने इस चैनल पर ये वीडियो बनाया है कि फेसबुक पर आप अपनी आईडी पर नाम किस तरीके से चेंज कर पाएंगे। पर दोस्तों, बहुत सारे लोगों के ये कमेंट आ रहे थे कि उनकी जो फेसबुक आईडी है उस पर उनका नाम चेंज नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपनी फेसबुक आईडी का बहुत ही सरल और आसान तरीके से नाम चेंज कर पाएंगे। तो सारा कुछ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, जानने के लिए आप बने रहें वीडियो पे, बिना स्किप करे शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये जो लाल कलर का आप सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं, इसको दबाकर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री होता है। जैसे ही आप इसे सब्सक्राइब करते हैं, इसके बाजू में घंटी का बटन आपको दिखाई देगा, तो इसको जरूर से दबा देना है और ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाओगे। तो दोस्तों, बिना टाइम को वेस्ट करे चलिए इसे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको आपका जो मोबाइल फ़ोन है उसके अंदर आपको फेसबुक की ऐप को ओपन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका फेसबुक है, फेसबुक की ऐप, इसको इस तरीके से ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपकी आईडी लॉगिन होगी और यहाँ पर आप देखेंगे कि राइट हैंड साइड ऊपर की तरफ में आपको ये थ्री लाइन देखने के लिए मिलती है। इन थ्री लाइन पर ये जो तीन लाइन है इस पर आपको टच कर देना है। जैसे ही आप टच करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर एकदम नीचे की तरफ में आना है। नीचे की तरफ में आप देखोगे सेटिंग एंड प्राइवेसी, एकदम सेकंड लास्ट वाला ऑप्शन है लॉग आउट के बिल्कुल ऊपर सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो आपको ये सेटिंग एंड प्राइवेसी पे टच करना है इस तरीके से। जैसे ही आप सेटिंग एंड प्राइवेसी पे टच करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग एंड प्राइवेसी के नीचे आपको एक और सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर ये सेटिंग्स वाले ऑप्शन को टच करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन को टच करेंगे तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं पहला वाला ऑप्शन आपको मिल रहा है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। तो आपको यहाँ पर ये जो पहला वाला ऑप्शन है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो आपको इसको टच करके ओपन कर लेना है। अब आप देख सकते हैं इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा, जहां पर आप देख सकते हैं कि ये लिखा हुआ नेम और आपका नेम वहां पर लिखा हुआ होगा। तो आपको यहाँ पर अपने नेम पर टच करना है इस तरीके से। जैसे ही आप टच करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं कि इस तरीके से आपके सामने ये पेज आ जाएगा और यहाँ पर एक प्लीज़ नोट ये दे रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये बताया गया है कि यदि मैं यहाँ पर अवनीत की जगह कोई दूसरा नाम चेंज करता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं फिलहाल अवनीत है, और यदि मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ और चेंज कर देता हूँ तो साठ दिनों तक, यानी कि साठ दिनों तक मैं दोबारा नाम चेंज नहीं कर पाऊंगा, साठ दिनों के बाद ही नाम चेंज कर पाऊंगा। तो इसलिए दोस्तों आप भी जो भी नाम अभी चेंज करेंगे तो उसको बहुत ही सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर यदि आप नाम चेंज कर लेते हैं और यदि इससे आप दोबारा चेंज करना चाहें एक घंटे बाद, दो दो दिन बाद, तीन दिन बाद, तो वो नाम आपका बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, वो साठ दिनों के बाद ही चेंज होगा। तो इसलिए आप बहुत ही ध्यान से यहाँ पर जो भी नाम चेंज करना चाहें वो करेंगे। तो यहाँ पर ये अवनीत लिखा हुआ है तो मैं इसको यहाँ पर राहुल कर देता हूँ।
यहाँ पर देखिए ये मैंने राहुल कर दिया है और मिडिल नेम पे आप जैसा कि बहुत सारे लोग होते हैं ना कि राहुल कुमार पटेल या फिर इस तरीके से, तो मिडिल नेम पे आप अगर ऐड करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मिडिल नेम तो ऐड नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर राहुल है राहुल ही रहने देता हूँ और ये जो सरनेम है पटेल तो मैं इसको पटेल ही रहने देता हूँ। यहाँ पर मैंने अवनीत की जगह राहुल कर दिया है, ये मैंने नेम चेंज कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ में आपको नीले कलर से रिव्यू चेंज लिखा हुआ मिलेगा। तो आपको यहाँ पर नीले कलर से जो रिव्यू चेंज लिखा है इस पर आपको इस तरीके से टच करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर टच करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दे रहा है, राहुल पटेल और पटेल राहुल। तो यहाँ पर मैं राहुल पटेल को ही रहने देता हूँ, ये टिक मार्क है। और यहाँ से ये आपका पासवर्ड मांगेगा, तो आप यदि यहाँ पर पासवर्ड नहीं डालेंगे तो ये नाम आपका चेंज नहीं होगा। तो इसलिए आपको आपकी जो फेसबुक की आईडी है उसका पासवर्ड याद होना चाहिए। वो पासवर्ड आपको यहाँ पर नाम चेंज करते समय पे इधर एंटर करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। ये मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया है। अब यहाँ पर पासवर्ड एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे सेव चेंज लिखा है नीले कलर से। तो आपको यहाँ पर नीले कलर से जो सेव चेंज लिखा है, यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पर सेव चेंज कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर सेव चेंज करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि नेम था अवनीत, तो यहाँ पर ये राहुल हो चुका है। तो मैं आपको बैक होके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अभी अवनीत दिख रहा है यहाँ पर, पर मैं इसको इस तरीके से यदि स्वैप करता हूँ, अपडेट करता हूँ तो देख सकते हैं बैक होके, तो ये देखिए यहाँ पर ये जो है राहुल चेंज हो चुका है नाम। तो इस तरीके से देखा आपने यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पर मैंने ये नाम को चेंज कर दिया। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने फेसबुक आईडी का नाम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से चेंज कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन होता है, इसको दबाकर वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ यहाँ से इसको शेयर कर दीजिए। और दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे ये जो लाल कलर का आप सब्सक्राइब बटन देख रहे हैं इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री होता है। जैसे ही आप इसे सब्सक्राइब करते हो उसके बाजू में आपको एक घंटी का बटन मिल जाएगा, तो आपको उसको ज़रूर से दबा देना है और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो वो आप सबसे पहले देख पाओगे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए अभी इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।